हलो दोस्तों जियो गुर्जी क्लासेज में आपका स्वागत है मैं रोई शर्मा सब्जेक्ट अपना जोगरोफी देखिए लेसन नमर चार हमारा चलना जिसका नाम है जल संसादन जल संसादन में आज हम पढ़ेंगे जल की मांग और उसकी उप्योगिता क्या है देखिए आप सब जानते हैं जल किस प्रकार से हमारे लिए उप्योगी है हम जल का उप्योग पीने में खाना बनाने में या फिर हम किसी भी छेतर आप कोई साभी छेतर देख लीजिए उसमें जल की आउशकता पड़ती है लेकिन पर भी हम बात करें जल की उप्योगिता सब सबसे ज़्यादा कहां पर है तुम आपको بتा दू सबसे ज़्यादा जलकाओपियो क्रिशी चेत्र में होता है अब बात चल रही है भारत की तो भारत एक गरशी प्रदान देशं में होता है किरिशी प्रदान Went visa ठीक है तो हमारी पहली लाइन जो होती है इसे सम्मंदे टॉपिक से वो है कि भारत एक कृशी प्रधान अर्थियवस्ता है और आप सबको पता है कि सबसे जादा अगर पानी का उपयोग किसी छेतर में होता है तो वो कृशी छेतर में होता है ठीक है तो पहली लाइन इसी से जोड़ते में लिखेंगे भारत एक क्रिशी प्रधान अर्थ्य वस्ता है मतलब ये कि भारत में जो क्रिशी पैदा होती है वो भारत की अर्थ्य वस्ता में एक एहम भूमी का निभाती है और भारत की अर्थ्य वस्ता को आगे तक ले जाती है ठीक है अब अर्थ्यवस्ता क्यों है उसका भी कारण है क्योंकि भारत की जनसंख्या का लगबग दो तियाई भाग किर्शी पर निर्बार ठीक है किस पर निर्बार है किर्शी पर इसको मेंचन कर दीजी भारत की जनसंख्या का लगबग दो तियाई भाग किर्शी पर निर्बार है ठीक है अब आगे की और बढ़ते हैं देखे हमारे क्रिशी के उत्पादन को बढ़ाने के लिए सबसे एहम जो आवशक्ता है जिस चीज की आवशक्ता है वो है जलकी और इस जलकी आपूर्ती को हम पूरा करते हैं सिचाई के माध्यम से भारत के अंदर क्रिशी के उत्पादन को बढ़ाने के लिए सिचाई के विकास को एक अति उच्चता जिसे हम कहेंगे उच्च प्रात्मिक्ता प्रदान की है भारत सरकार ने आज की सरकार हो चाहिए वो पिछले सरकार हो क्योंकि भारत के अंदर कई छेतर ऐसे हैं जहां पर मानसून का भाव पाया जाता है या फिर हम कहें कि भारत के अंदर मानसून एनिशिता एनियमित्ता लिए होता है इसलिए जलकी पूर्ती के लिए सिचाई के आउशक्ता विकास पर आपको प्रात्मिक्ता देनी होगी ये इंपोटेंट है ठीक है चलिए इसको मेंचन कर दीजी कृषी के उत्पादन को बढ़ाने के लिए सिचाई के विकास को उच्च प्रात्मिक्ता प्रदान की गई है और वो भी कहाँ पर भारत में ठीक है अगर सिचाई विवस्ता है तो एक तरीके से कृषी के अंदर उत्पादन आसानी से हो जाता है और जलकी जो मांग है उस मांग को हम सिचाई के माध्यम से कृषी छेतर में कर सकते हैं ठीक है पूरी अब देखे हमारे भारत के अंदर कई बहुत देशिये नदी घाटी परियोधना भी चलाईगी वो चलाईगी इसलिए गई क्योंकि किसी छेतर जैसे माल लेजिए आप पश्चिमी राजस्तान में जाईए पश्चिमी राजस्तान में सूखे की संभावना ज़ादा रहती ह या सूखे की सती जादा है उस सूखे की सती को हरा भरा करने के लिए पानी पहुंचाने के लिए इंद्रा गांदी नहर परियोधना शुरू की गई इंद्रा गांदी नहर परियोधना सुरू करने का एक उद्देशता एक जलकी मांग को पूरा करना और कृषी छेतर के लिए सिचाई की विवस्ता करना अब बहुत देशे नदीगाटी परियोधना इंद्रागांदी परियोधना ही नहीं और भी कई परियोधना एती जो कि बहुत देशे नदीगाटी परियोधना से सम्मान देता है जो कि जलकी मांग पूरी करता है और कृषिशे शेत्र में सिचाई की विवस्ता भी करता है जै है यहां पर मेंचन करेंगे क्या बहु उद्देशिय नदी घाटी परियोजना है जो जलकी मांग वै उपयोग में एहम योगदान प्रदान करती है अब वै योजनाए कौन कौन सी है ठीक है उस योजनाओं के बारे में हम इसमें मेंचन कर देंगे वो योजनाए है जैसे की इंद्रा गांदी नहर परियोजना ठीक है मुख्य है राजस्तान की भाकडा नांगल परियोजना ठीक है ये भी मुख्य है इसके अलावा हीरा कुंड है हीरा कुंड है दामोदर ठीक है हीरा कुंड दामोदर घाटी और इसके अलावा नागारजुन सागर ठीक है ठीक है ये ऐसी परियोजना है जो कि जल की मांग को पूरी करती है और जिस छेत्र के अंदर जल की कमी है जैसे कि इंद्रा गांदी नहर परियोजना पश्चमी राजस्तान को हरा भरा करने में एक एहम भूमी का निभाती है ठीक है चले आगे क्यों बढ़ते हैं देखे भारत की वर्तमान में जल की मांग और सिचाई के आउशक्ता जो है वो सबसे ज़ादा है ठीक है अब ये जो सिचाई के आउशक्ताओं की जो पूरी होती है वो किन-किन छेत्रों से होती है तो बब वता दू आपको धरातले छेत्र और भोम जल से मतलब जो धरातल क के ऊपर है और जो धरातल के नीचे है ठीक है इसको मेंशन कर दीजे लिखना क्या है भारत की वर्तमान में इस्ति जो है वो जल की मांग और सिचाई के आउशक्ता के लिए अधिक है इसको मेंशन करेंगे भारत में वर्तमान में जल की मांग वैर सिचाई की आउशक्ता सर्वादिक है ठीक है अब इसे के साथ में मेंशन करेंगे कि ये आउशक्ताएं पूरी कहां से होती है ठीक है दिखेंगे भारत में जल की मांग वै आउशक्ता को धरात लिए वै भोम जल छेत्रों से पूरा किया जाता है मतलब ये कि भारत के अंदर जो जल की मांग है जल की आउशक्ताएं है वो कहां से पूरी की जाती है धरातल ये छेत्रों से और भौम जल छेत्रों से धरातल पर जैसे कि नदी इताला तलइया महां से और भोम जल में जो कि आपके धरातल के नीचे है वहां से पाने निकाल कर जल की मांग और आउशकताओं को पूरा किया जाता है ठीक है चलिए यहां तक आपके समझ में आ गया होगा मेरे इसाब से ठीक है एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ सुन लीजी टॉपिक उस पाधन को बढ़ाने के लिए हमको किस की आउशकता पड़ती है सिचाय की आउशकता पड़ती है और वो भी उच इस तर पर अगर आउशकता पड़ेगी तो आपको उस सिचाई विवस्ता के लिए आपको विकास की विवस्ता के लिए आपको उच प्रात्मिक्ता उस सिचाई विवस्ता को देनी पड़ेगी ठीक है और भारत में भारत में जिन छेत्रों के अंदर जलकी कमी है उन कमी को हम पूरा कैसे करें तो भारत सरकार ने क्या किया कई ऐसी भाउत देशिय नदिगाटी परियोधनाओं का निर्मान किया जिसे के जलकी मांग को पूरा किया जा सके वो मांग की पूर्ती किन-किन चेत्रों से की गई जैसे कि इंद्रागांधी नहर परियोदना है भाकडा-नागल परियोदना है हीरा कुन्ड है दामोदर घाटी है नागरजुन सागर है ये ऐसी परियोदना है जो भारत के अंदर जलकी मांग किसी भी चेतर में हो उसको पूरी करती है अब एक किर्शी चेतर में ही नहीं किर्शी चेतर है चाहे वो ओद्योगी के चेतर है ठीक है चाहे वो घरेलू सेक्टर है कोई सा भी सेक्टर होता है वहाँ पर इन पर्यूदनाओं से जलकी मांग कोई पूर्थी की जाती है भारत में वर्तमान में सबसे ज़्यादा जलकी मांग है और वो भी सिचाई की आउशक्ता के लिए ठीक है जलकी मांग तो हर शेतर में हो सकती है चाहे बोध्यों की छेतर हो, चाहे कृष्यी छेतर हो चाहे वो घरेली सेक्टर हो और कृशी जेत्र के अंदर तो सिचाई की आवशक्ता पढ़ती है तो इस पर ध्यान दिया गया भारत में जल की मांग और आवशक्ताओं को अब पूरा करने के लिए जल की आवशक्ता कहां से पड़ी हमें आवशक्ता पढ़ रही है उस आवशक्ता को हम पूरा कहां से कर रहे है उस आवशक्ताओं को पूरा कर रहे है धरातले चेत्रों से और भोम चेत्र हैं वहां से जल निकाल कर धरातल से नदी नहरों को जोड़ कर आपस में पानी के आउशक्ता हो पूरा कर रहे हैं यहां तक आपके समझ में आ गया होगा अब मैं आपको बताओंगा किन किन छेत्रों के अंदर धरातली छेत्र का कितना प्रतीशत और भोम जल का कितना प्रतीशत किन किन छेत्रों में उप्योग हो रहा है इस पे भी हम बात करेंगे चलिए यहां तक आपके समन में आ गया होगा यहां तक आप उतार लीजिए देखे सबसे पहले हम बात करेंगे कृष्षी छेत्र में मैं आपको बता दू धरातलिय भोम जल का सबसे अधिक अगपियोग अगर कहीं पर हो रहा है तो वो कृष्षी छेत्र में हो रहा है ठीक है मेंचन करेंगे धरातलिय वे भोम जल छेत्रों का सबसे अधिक अधिक अपियोग कृषी छेत्रों में हो रहा है ठीक है कृषी छेत्रों में सबसे ज़्यादा उपियोग हो रहा है अब हम बात कर लेते कितना कितना प्रतिशत तो मैं बता दू आपको धरातलिय जल का ठीक है धरातलिय जल का निवासी प्रतिशत ठीक है निवासी प्रतिशत वे भोम जल का धरातलिय जल से निकला हुआ जल जो है वो तो निवासी प्रतिशत क्रिशी छेतर में जाता है और भोम जल का बाण में प्रतिशत कितना प्रतिशत बाण में प्रतिशत जल का उपयोग होता है जल का उपयोग होता है ठीक है अब सुनिए ये तो हुआ क्रिशी छेतर का ठीक है या मेंचन कर देता हूं कृशी अब हम बात करते हैं आपके ओध्योगिक छेत्रों की ओध्योगिक छेत्र में जो धरातलिय छेत्र है वहां का दो प्रतिशत और भोमजल का पांस प्रतिशत जलूपियोग होता है ठीक है दिखेंगे ओध्योगिक छेत्रों में धरातलिय जिसे हम कहेंगे सतही जल धरातलिय जल का दो प्रतिशत वै भोमजल का पांच प्रतिशत उप्योग होता है ठीक है मतलब आपका जो ओध्योगिक छेत्र है जैसे कृष्षी छेत्र के अंदर कितना सबसे ज़्यादा मैंने बताया आपको कृष्षी छेत्र के अंदर जल का उप्योग होता है धरातलिय छेत्र से मतलब नदियों से तालाबो से तल अब बात करते हैं घरेलू छेत्रों का ठीक है घरेलू छेत्रों में देखिए धरातलिये जल का अब देखिए आपके जो घरेलू छेत्र है उसमें धरातलिये जल का उपयोग और भोम जल की तुलना में अधिक है हम कहें कि धरातलयाजल के उपयोग से भोमजल की तुलना में कम से कम अधिक है 9 पृतिशत अगी बसन में इसको ढंक से सुनिए घरेलू सेक्टर के अंदर धरातलय cod Q का उपयोग भोमजल की तुलना में 9 पृतिशत अधिक है stato तब ये कहेंगे कि धरातलिय जल का उपयोग सरवादिक है घरेलु सेक्टर के अंदर ठीक है इसको मेंचन केईजिए कैसे करेंगे घरेलु छेत्रों में धरातलिय जल का उपयोग भूम जल का या जल से नो प्रतिशन अधिक है इस तरीके से जल का उपयोग और जल की मांग जो है भारत के अंदर इस प्रकार से होती है ठीक है यहां तक आपके समझ में आ गया होगा यह टॉपिक भी अपना कम्प्लीट हो चुका है ठीक है चलिए यहां तक आप उतार लीजी इस वीडियो में इत जरूर बताए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें जिससे नए नए वीडियो आप तक पहुंचा सको धन्यवाद